हमारे पास यह क्लाक्सिक आई हुई है 350 अब इस क्लासिक अंदर हुआ गया मिसिंग की प्रोडम है तो मैं आपको देखा दा हूं कि मिसिंग कैसे कर रही है गाड़ी और इस सिच्वेशन में हमें करना गया है किन-किन बजहें से मिसिंग हो सकती है तो पहले हम आपको स्टार् हो ड़ी डानी डाट को आप कि कि थोड़ा साइक्सीलेटर लेते ही गाड़ी मर जा रही है ऐसे इतनी ज्यादा मिसिंग के इसमें और उषिक वाजें से गाड़ी ऑफे चलेगी जब गाड़ी मिसिंग होईगी तो गरीट तो आप ही होईगी तो मैं पहले दिखाता हूँ अब इसमें करना क्या है, तो सबसे पहले हम इसकी CDI को चाक करेंगे, CDI की बज़े से भी मिसिंग हो सकती है, बट कारविटर की तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसी मिसिंग तो कारविटर से नहीं होती है, लेकिन मैं आपको देखा रहा हूँ। BS4 गाड़ी है ही, तो इसके अंदर नीले रंकी CDI होती है ही, यह वाली, तो पहले हम यह वाली CDI नहीं लगा के देखेंगे इसमें, और देखते हैं कि इस से सही होती है नहीं गाड़ी, तो मेरे पास यह दोनों CDI रख्कियों अलड़ी आई हुई, यह BS3 की की है हमारी, और यह BS4 की है, तो पहले हम BS4 वाली को नहीं लगा के देखते हैं, गाड़ी गंदर, यह रही हमारी नई CDI, तो मैं यह लगा लेता हूं गाड़ी में, तो मैंने नई CDI को लगा दिया इसमें, अब गाड़ी को स्टार्ट करके देखते हैं, तो आपने देखा, नई CDI लगाने के बाद भी इस गाड़ी की मिस्सिंग हतम देखते हैं, जो हमारी BS4 की CDI है, वो CDI लगाने के बाद भी इस गाड़ी की मिस्सिंग खतम नहीं हुए है, अब हम लगाते हैं इसमें BS3 की CDI, जो हमारी नीली वाली होती है, तो हम नीली वाली CDI को लगाएंगा, नई CDI निकाल लेता हूं, यह हमने BS3 की CDI को लगा दिया नई इसमें, जो 740 रुपीस की होती है, 714 वाली, अफगाड़ी को करते हैं स्टार्ट, तो आपने देखा, BS3 वाली CDI लगाने से, गाड़ी में क्या आन पर है, एक दम गाड़ी परफेक्ट होगी, कोई भी मिसिंग नहीं है, इस गाड़ी गंड़, तो आपके पास भी अगर BS4 गाड़ी है, और ऐसी मिसिंग की प्रोड़म है, तो आप, मैं तो सजिस्ट करूँगा, आप यह वाली CDI लगाँ, अगर CDI खराब हो रखी, आपकी, यह मि लगवाद है, आपकी गाड़ी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगी, मिसिंग के मामले में तो ठीक हो जाएगी, बिल्कुल भी, तो इस वीडियो को बनाने का मतलब यही था, के BS4 में BS3 की CDI काम करती है या नहीं, ऐसा बहुत लोगों ने पूछा था मुझ से कमेंट करके, और आज मैंने आपको लाइव दिखा दिया, बिल्कुल प्रैक्टिकल करके, तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो में इतना ही, तो फाइनली दोस्तो गाड़ी हमारी कम्प्लीट हो गई,